यहां प्रमुख रूप से 5 पार्टियां चुनाव के मैदान में हैं और जो दिल्ली में बैठ करके दिन रात बड़ी लिबरलिज्म के झंडे लेकर के घूम रहे हैं, मैं आज उनको भी कहना चाहता हूं, अगर हिम्मत है और ईमानदारी से आप लिबरल है तो ये वंशवादी राजनीति के खिलाफ जबार आवाज उठाइए। पूरी पार्टियां वंशवाद में पल रही है। किसी परिवार में बाप भी चुनाव लड़ ले, बेटा भी चुनाव लड़ ले, वो पार्टी का निर्णय हो सकता है, लेकिन पूरी पार्टी वंशवाद पर चले, कर्ता धर्ता नीति निर्धारक सब वंशवाद में फंसा हुआ हो तो लोकतंत्र के लिए कितना भयंकर खतरा पैदा होगा। बाबा साहब आंबेडकर ने जो सपने देखे थे, बाबा साहब आंबेडकर ने हमें जो संविधान दिया है, उस संविधान में के पीठ में छुरा भोंकने का काम ये वंशवादी पार्टियां, परिवारवादी पार्टियां, परिवारवादी राजनीति कर रही है। यहां 5 पार्टियां हैं, सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी लोकतांत्रिक व्यवस्था है, लोकतांत्रिक व्यवस्था से चलती है, लोकतांत्रिक व्यवस्था से पलती है, पनपती है, बढ़ती है, और उस पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी। आप मुझे बताइए, ये मजलिस ये परिवारवादी है कि नहीं? वंशवादी है कि नहीं? एक ही परिवार सब कुछ करता है कि नहीं करता है? राजनीति के नाम धन आता है, वो उनके यहां ही जमा होता है कि नहीं होता है? उन्हीं के परिवार के लोग पद पर है कि नहीं है? दूसरी पार्टी टीडीपी, अब देखिए, ये पार्टी का जन्म हुआ था तेलुगु के स्वाभिमान के लिए। कांग्रेस पार्टी के ये नामदार के पिताजी ने जिस प्रकार से आंध्र का अपमान किया था, उस समय संयुक्त आंध्र था, और उसमें से गुस्से में आकर के यहां के स्वाभिमान के लिए एनटीआर ने तेलुगु देशम पार्टी को जन्म दिया था। लेकिन आज स्वार्थ के लिए, सत्ता सुख के लिए जिस नामदार के पिताजी ने आंध्र का, तेलुगु का अपमान किया था, उसके बेटे की गोद में जाकर के पूरी पार्टी को रख दिया। ये टीडीपी भी परिवारवादी पार्टी, वंशवादी पार्टी, सारे निर्णय एक परिवार करेगा, सारी सत्ता एक परिवार के पास सिमट करके रहेगी। आप मुझे बताइए, क्या टीडीपी परिवारवादी पार्टी है कि नहीं है? एक परिवार की पार्टी है कि नहीं है? वंशवादी पार्टी है कि नहीं है? ये लोकतंत्र के लिए खतरा है कि नहीं है? लोकतंत्र के लिए खतरा है कि नहीं है? तीसरे नामदार ऑल india पार्टी, आजादी के इतने सालों तक चार चार पीढ़ी ने राज किया। ये कांग्रेस पार्टी भी वहां लोकतंत्र का नामो निशान बचा है क्या? लोकतंत्र का नामो निशान बचा है क्या? कांग्रेस पार्टी भी परिवार पार्टी बन गई है कि नहीं बन गई है? एक ही परिवार के लिए पार्टी चल रही है कि नहीं चल रही है? परिवार का व्यक्ति जब तक योग्यता प्राप्त नहीं करता तब तक उसको खींचा जा रहा है कि नहीं खींचा जा रहा है? पूरी पार्टी 125 साल से भी ज्यादा साल जिस पार्टी के हो गए, अनेक तपस्वी महापुरुषों ने जिस पार्टी के लिए जीवन खपा दिया था, ऐसी पार्टी एक परिवार के गोद में समर्पित कर दिया गया। क्या ये लोकतंत्र के साथ धोखा है कि नहीं है? ये लोकतंत्र के साथ धोखा है कि नहीं है? भाइयों बहनों, अब जरा यहीं की बात कर लें। मैं जरा तेलंगाना के नौजवानों से पूछना चाहता हूं, आखिरकार अलग तेलंगाना क्यों मांगा था? आखिरकार अलग तेलंगाना के लिए इतने सालों तक क्यों मुसीबतें झेली थी? आखिरकार अलग तेलंगाना के लिए इतने नौजवानों ने बलिदान क्यों दिए थे? शहादत क्यों दी थी? तेलंगाना के उज्जवल भविष्य के लिए दी थी। एक परिवार को तेलंगाना लूटने के लिए हक नहीं दिया गया था। भाइयों, आप मुझे बताइए, ये टीआरएस परिवारवादी पार्टी है कि नहीं है? परिवार की पार्टी है कि नहीं है? परिवार के लिए ही पूरा तेलंगाना उनको लिए है कि नहीं है? क्या ये लोकतंत्र के ऊपर छुरा भोंकने के बराबर है कि नहीं है? क्या लोकतंत्र की हत्या नहीं है क्या ये? चारों पार्टियां, चाहे टीआरएस हो या टीडीपी हो, चाहे मजलिस हो या कांग्रेस हो, ये सारे दल देश के लोकतंत्र के लिए खतरा बन रहे हैं। और इसलिए जो भी हमें भाजपा को पसंद न करते हैं, आपका विचार हो सकता है। मोदी को पसंद नहीं करते, आपका विचार हो सकता है। आप नहीं चाहते थे कि मोदी चुन करके आए, आज भी आपका गुस्सा नहीं गया है, मंजूर है। लेकिन अगर लोकतंत्र के प्रति रत्ती भर भी आपके अंदर कुछ बचा हो तो हिम्मत के साथ बाहर आइए। और ये परिवारवादी राजनीति लोकतंत्र के लिए कितना भयंकर खतरा बनने वाली है, उसके विषय में जरा जागरूक हो जाइए। भाइयों बहनों, ये चुनाव एक प्रकार से साफ साफ कसौटी है, लोकतांत्रिक प्रक्रिया की एक कसौटी है कि हम हमारे वोट की ताकत पर वंशवाद, परिवार, जातिवाद, संप्रदायवाद, इन सबको एक साथ खत्म करने के लिए उत्तम से उत्तम मौका है तो 7 दिसंबर का आपका मतदान है।